Hello everyone, how are you all guys? I just hope that you are doing super duper amazing and I hope that guys you enjoyed the today's session, right? Today's afternoon session you enjoyed a lot, ऐसे मैं ऐसे उमीद करता हूँ and फटा फट से अभी हम लोग इस चाप्टर को शुरू करते हैं, आज का ये वाला सेशन बहुत ही मज़ेदार होगा, क्योंकि हम लोग ज्यादा से ज्यादा कमपनीज को रिवाइस करने की क चाप्टर नमबर थ्री, बी सी के बिजनेश और कमर्शियल नॉलेच चाप्टर नमबर थ्री की आज हम लोग रिविजन करने वाले हैं अभी कि अभी जो हम लोग रोज दौफैर सवा तीन बज़े स्पेशल क्लास पर लेते हैं, ठीक है, इस गोन बी फन, ठीक है, इस गोन नमबर थ्री को ऑप्शन में छोड़ते हैं, लेकिन हम लोग वैसा बिल्कुल नहीं करते हैं, हम लोग इंफाक्ट इतना ज्यादा पढ़ाई करते हैं कि कुछ भी ऑप्शन में नहीं जाने वाला है, कुछ भी ऑप्शन में नहीं जाएगा, ठीक है, हमारे पास टाइम है, इतना पूला है, मैं लूद करते हैं, हमें वाप्शन में लुअने फासेखना वे यादा, में थाने पासेखने त्यादा है, आए यावत में आक। यहान पर चौक है, है good evening बच्चा पार्टी and I can check it out over here people are joining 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 राखी जी यहां पर आचुके सानिया श्रिवासतर यहां पर आचुके है ठीक है thank you so much for for solving my most of the queries thank you that is great जबर्दस्यात मतलब अच्छा हुआ कि आज का सेशन हम लोग ने प्लान किया था right Anushka साह thank you so much sir for solving a problem that's that's amazing guys that is really great and I hope that it helped you a lot essay sessions हम लोग लेकर आते रहेंगे guys आपके लिए right now अभी फटा फट से आप लोग क्या करो अपने सारे दोस्तों के groups में जो भी रहेंगा उनको बता दो क्या कि भाईया आगए revision के लिए come fast and join the class right आज का दिन गजब है क्योंकि sir आज आप से हम चार बार मिलने का मोका मिला है yes absolutely again we are going to meet today right today आज हम लोग कितने बज़े मिलने आले सवार नो बज़े हम लोग फिर से आज मिलने वाले है right everyone okay so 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 today is the energy booster जी हां आज का दिन energy booster रहा है this is so wonderful to hear it from you guys amazing amazing right आज का session मस था sir प्रियांचु मिश्रा कह रहे है राकी जी के रिए thank you so much अकी भाया धन्यवाद बचापार्टी धन्यवाद sir when will be अंशुल सर्स क्लास अंशुल सर की क्लास आज नहीं है बेटा अंशुल सर घुमने गए ठीक है वैकेशन मोड पर है अंशुल सर लेकिन हाँ उनके रेगुलर्ली यूट्व वाले सेशन्स तो होई रहे है ठीक है रेकॉर्डड़ सेशन्स आपके लिए चल रहे है ठीक है उन्होंने सारे बंदोबस कर दिया आएगा इस आप लोगों के लिए ठीक है चलिए तो डेसेशन वाज वेरी हल्फुल धन्यवाद आज तो कते ही जहर चलिए फड़ा फड़ते शुरुआदे गाईस फड़ा पड़ते शुरू करते हैं आप लोगों को सारे नए स्टुड़न्स को जो भी यहां पर आपके दोस्त होगे जुनिया जोगे सीनिया जोगे जो भ कोवेंबर 21 वालों के लिए बहुत ही अच्छा पैच हम लोग यहां पर लेकर आया है जिन्होंने अपना डिसीजन ट्वर्ट के रिजल्स के बाद लिया है जो लेट डिसीजन लिए चार्ड़ अकाउंटन्ट से करने का गाईस उनके लिए हमेशा सारे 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 स्टूडन बता दूगा ठीक है अब ध्यान देना आगए जाइस फैशल क्लास का टाइमिंग तो आप लोग को पता ही होगा आचा ठीक है ठाल क्यूंच यह भाइज थैंक यू सो मच धन्यवाद गाइस बहुत कितने बज़े मिलते स्पेशल क्लास पर हम लोग मिलते है सवा तीन तो आप लोग भूलिए गामत और जो भी subscription लेना चाहता है guys you can check it out over here right here right now 24 month subscription guys see foundation का only and only at 19,800 12 month subscription 14,400 6 month subscription just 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 at 10,800 you can apply the code DAGA10 DAGA10 is the code यहाँ पर आपको इंडिया के best educators आपको पढ़ाने वाले हैं interactive live classes होगा structured courses होगे live test and quizzes भी यहाँ पर होगा और यहाँ पर दिखीगा iconic में you are getting all the benefits of the plus apart from it you are getting personal course you are getting printed books you are getting evaluated test series and discussion channel as well right this is absolutely amazing 31,500 you are getting 12 month subscription 22,500 you are getting 6 month subscription you can apply the code DAGA10 DAGA10 is the code यहाँ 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 य यहाँ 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 months 44,500 you will get all these details in the description box as well वहाँ पर आपको link मिल जाएगी and also don't forget to follow me on the special classes because special class पर आज जैसा हम लोगों ने लिया था session बहुत ही amazing session रहा बहुत सारे बच्चों को अच्छा भी लगा वैसे amazing sessions में special class पर लेते रहता हूँ guys so you can definitely follow me on the unacademy description में उसकी भी link होगी and हाँ आप लोग ने अगर अभी तक आप लोग ने अगर अभी तक finance buddies को subscribe नहीं किया है तो फटाप पर से subscribe कर लीजेगा and one more thing guys हर Sunday unacademy आपकी लिए scholarship test भी लेता है 12 बजो होती है उसकी description में उसकी बी लिंक होगी और आप लोग उसको enroll कर सकते हो और आप लोग code लगा सकते हो daga 10 right daga10 is the code ठीक है iconic and plus का क्या difference है sir बेटा पहले MIT info informatics एक बार प्लस की spelling तो check कर ले थे ठीक है pulse नहीं हो it is plus बेटा मैंने यह आप पर difference बता है आपको ठीक है लेकिन iconic में यह तो सारा मिलकर आपको आपर personal coach printed books evaluated test series discussion channel यह सब कुछ extra मिलता है तो यहाँ पर एकदम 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 दोनों के differences आपको बता दिये हैं ठीक है और दोनों की difference आप एकदम अच्छे से यहाँ पर समझ सकते हो मैं अब कितने बार बोड़ों ठीक है कोई बात नहीं that's that's okay ऐसे बड़े बड़े शेरों में ऐसे चोटी बड़ी बाते होते रहती है so that's fine so I hope that I hope that आपको पता चल गया होगा right okay so अभी हम लोग शुरुबात कर रहे गाइस एकदम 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 अच्छे से बचापाटी ध्यान देना है आप लोग को हम लोग एकदम रॉक कर करकर पड़ेंगे अभी हर एक mcq दिमाग में directly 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 चले जाएगा you have to be interactive you have to take your pen you have to take the highlighter either you write in the notebook और either you mark on your text books जो करना है वो करना है लेकिन सिर्फ एक चीज़ या रटना है कि पड़ाई करना है ठीक है वो भी एकदम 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 शुद्दत से है ठीक है चलिए जितना भी time हम spend करते उतना time हमें effective पड़ाई करने का है ठीक है सबसे पहले we are starting with a company known as walmart जो भी sentence को मैं highlight करूगा वो हो सकता है तुमारा mcq जो भी word को मैं highlight करूगा वो हो सकता है तुमारा mcq walmart में कम से कम minimum से minimum में 10 mcq आपको निकाल कर दिखाने वाल हो ठीक है and everything we are going to understand ठीक है perfectly सबसे पहला सवाल आप लोगों के सामने computer screens के सामने walmart कौन से साल में incorporate हुआ था walmart 1969 में incorporate हुआ था sir okay मैं नीचे लेकर जाता हूँ आप लोगों को walmart कब found हुआ था walmart was founded in the 1962 year sir okay great sir walmart incorporate 1969 okay sir walmart stock exchange पे list कब हुआ था वो भी बताईए ठीक है बताता हूँ ठीक है कहाँ पर गया वो walmart लिस्ट हुआ था 1972 में 1972 में walmart stock exchange पे लिस्ट हुआ था ठीक है नहीं भी यह तुम्हें बता जेता हूँ ठीक है ध्यान देना walmart के headquarters कहाँ पर है walmart के headquarters Arkansas में Arkansas ठीक है walmart के chairperson कौन है walmart के chairperson ग्रेग पेनार ग्रेग पेनार ठीक है walmart के CEO का नाम क्या है dog McMillan walmart के CEO का नाम इस dog McMillan ठीक है walmart इस दो वर्ल्स लार्जेस्ट कंपनी लार्जेस्ट कंपनी बाइ रेवेन्यू वर्ल्स लार्जेस्ट कंपनी बाइ रेवेन्यू आर यू गेटिंग दिस walmart कौन सी कंपनी है walmart एक retailing corporation है retailing corporation mcq में आ सकता है जो जो मैं बोल रहा हूँ हर एक चीज़ आप लोगों को mcq के लिए आ सकती है ठीक है आगे देखिएगा walmart के store का नाम क्या है बच्चा पार्टी walmart के store का नाम है best price best price आर यू गेटिंग दिस walmart इंडिया में 21 बेस्ट price modern wholesale stores operate करता है 21 टीक है walmart का पहला store कहां पर open हुआ था सर वाल मार्ट का पहला store इंडिया में कहां पर open हुआ था अम्रिच सर में open हुआ था mcq के लिए आपको पूचा जा सकता है walmart इंडिया में कौन से साल में आया था walmart इंडिया में आया था 2009 2009 2009 टीक है walmart के सर इंडिया के CEO का नाम क्या है walmart के इंडिया के CEO का नाम है समीर अगरवाल समीर अगरवाल समीर अगरवाल याद रुखिएगा और एक चीज दिमाग में चले जाएगी गाईज हर एक चीज ठीक है एक है येस आगे देखिए आगे देखिए आगे देखिए कमऊन एवर्वान पे अटेंशन वॉलमाट इंडिया में कितने िस में walmart इंडिया में 192 वैंकितने 19 इंडिंहकिं मैं बेस्ट प्राइब स्ट्व का नाम है वे यह मय नंह आर्व कर दिया सुज्ड में इंडिया में इंडिया के सीओ का नाम समीर अगरवाल इन के पाउंडर का नाम क्या है इंके जबनार नाम इनकर परषका नाम क्या ऑदोभ क्या है इनकाToday क्यों क्यों थे स Judge को नाम क्यों बढ़िन राइट अमेजिंग अमेजिंग वाव दिस इस सो इंट्रेस्टिंग सर ये तो सर लन हो गया हमें वाल्मार्ट रैंक्ट नंबर वन ऑन फॉर्चुन फाइव हंडड़ कंपनीज लेज्ट वाल्मार्ट एक्वाइड फ्लिप कार्ड कितना परसन 77 प्रतीश्चत हम लोगों ने एक्वा वालमार्ट ने किसको एक्वाइग किया जड.com को एक्वाइड किया मूय को अक्वाइड करक्या प्लिप क्ले कॉर्णा-क टिक है वालमार्ट इंडिया में HDFC बैंक के साथ इनके को ब्रैंडिंग है for the credit card services for the credit card services को ब्रैंडिंग इन्गों ने HDFC HDFC credit card के साथ किया है, ठीक है, very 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 good, very good, amazing guys, this is so amazing, this is so amazing, sir, कितने सारे MCQs है, MCQ भी MCQ है, इतने सारे MCQ, yes, याद कैसे रहेगा, सर, सब कुछ याद रहेगा, everything, everything, देखना है, कैसे याद रहेगा, देखो यहाँ पर, अब देखो यहाँ पर, just देखो, वक्त थोड़ा ज़ादा लगीगा, लेकिन जो याद रहेगा, वो जिन्दगी में कभी भूल नहीं पाओगे, ठ रिसाद, 1969 में, इंकोर्परेट हुआ था, yes, 1972 में, स्टॉक एक्वेज्ज पर लिष्ट हुआ था, yes, 2009 में, सर, इंडिया में आया Brock, yes, सर, इंडिया में कहाँ पर आया था, अमरित सर, ठीके सर, ईके, सर, इनके, फाउम्डर का नाम क्या है, इनके, पाॉंडर का नाम है, तो हां यहां पर हम लोग लगरेते ग्रेट फैनार ठीक है? सर इसके बाद हम आप से पूछना चाहते हैं सर इनके ceo का नाम क्या? इनके ceo का नाम है Doc McMillain ठीक है? अब इंडिया के ceo का नाम क्या था सर? इंडिया के ceo का नाम था समीर अगरवाल समीर अगरवाल ठीक है फाइन सर आप मुझे ये बताना सर इनके जो स्टोर है उनका नाम क्या होता है उनके स्टोर का नाम होता है बेस्ट प्राइस क्या नाम होता है बेस्ट प्राइस सर इनका स्लोगन क्या है सर इनका स्लोगन है Save Money Live Better क्या है इनके स्लोगन Save Money Live Better ओके सर Live Better सर ये क्या revenue wise सबसे बड़ी company है जी हाँ largest company by revenue largest company largest company by revenue ओके सर समझ गया सर सर ये जो fortune 500 company में इनका rank क्या है सर fortune 500 companies में इनका कितना rank है सर इनका rank आता है rank number one ओके सर great amazing सर मज़ा आ रहा है सर इन्होंने कौनसी कंपनी को acquire किया था सर इन्होंने acquire किया था bono boss को इन्होंने acquire किया था jet.com को ठीके इन्होंने acquire किया था flip card को ठीके flip card को सर ये कौनसी कंपनी है सर ये एक retailing company है क्या रीटेइलिंग कंपनी, ठिक है, इनके headquarters कहाँ पर है। इनके headquarters is in Arkansas, Arkansas में इनके headquarters है ठिक है, और कौन सी company को एकवाइल किया था, मूज जो ठिक है, मूज जो डन डन गाईस दीज है, we have actually written down everything on single page and every question यहाँ पर आपको MCQ के लिए आ सकता है इन्होंने हमारे HDFC क्रेडिट कार के साथ भी को ब्रैंडिंग किया था HDFC के क्रेडिट कार के साथ भी को ब्रैंडिंग किया हुआ है Right, yes sir, right वाव, sir मज़ा आभी, you, sir इतना अच्चे से कैसे याद होता है, sir सब कुछ स्थेसिज़ द्व्यूडियो आप एपिटीर्टेटिव रेविजियूज गायस रेपिटीर्टेटेव रेविजियूज करोगे तो जुझ जिन्दगी में बहूत-बहुत-बहुत आगी जाओगे ठीक है तर आगे बड़ रहे हैं पार चैक इस नोट्स को अपने दो जिके त तो पड़ाई को क्या बनाना है तुम लोग को फटाई को पन बनाना ठीक है जब पडाई हम लोग अच्छे से करते न मतलब नगा कर तो कुछ भी डिफिकट नहीं लगता है दूसरी कंपनी को पड़ रहे है। जो भी highlight करूगा वो MC क्यों हो सकता है तुम्हें exam में ठीक है अगे सर, fine sir, आगे बढ़ रहे है बच्छा पार्टी, with the second company highlighter का color change करते है, 1975 में company incorporate हुई थी, Microsoft, very very good Washington में उनके headquarter है, very very good John Thompson is the chairperson of the company, oh case Satya Nadella is the CEO of the company, oh case who is the CEO of the company, Ami Hood Ami Hood is the CEO of the company, so 1975 में company incorporated ही थी, Washington में उनके headquarter है, chairperson is the John Thompson, Satya Nadella is the CEO, Ami Hood is the CFO, sir ये कांसे वाली company थी, sir ये एक multinational technology company थी, बच्छा पार्टी technology company, sir ये इंडिया में कब आई थी, sir इंडिया में ये आई थी, इनकी story इंडिया में बिगिन हुई थी, इंडिया स्टोरी बिगें है 1990, 1990, sir ये 1990 में इंडिया में आता, जी हां, yes sir ये भी सवाल पूच सकते हैं, जी हां, पूच सकते हैं, sir ये क्या क्या करती थी, इनका operating system में इनका main काम है, operating system में, Microsoft Office Suite भी है, जिसके थुरू अपन PPT बनाते हैं, ये देखो, ये जो OneNote है, ये भी किसका है, Microsoft का, जिस पे मैं लिख रहा हूँना, वो भी Microsoft क्रेटिक है, Internet Explorer और पहले Chrome अगरे कुछ नहीं था, पहले Internet Explorer था, Edge Web Browser उसको कहते हैं, यहां पर देखिएगा, आगे, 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 इस कंपनी के founder कौन है सर, इस कंपनी के founder, इन कंपनी के founder हमारे Bill Gates सी है, और उनके दोस्त Paul Allen, Bill Gates और पॉल एलन, दोनों ने मिलकर इस कंपनी को शुरू किया था, 4th of April 1975 में, ठीक है, और इनोंने अपना operating business शुरू किया था, 1980 में, और क्या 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 चला, उसके बाद ये business कभ भी बंद नहीं हुआ, ठीक है, इन्होंने 1990 में क्या किया था, इन्होंने 1990 में डाइवर्सिफाय किया था, ये इंडिया में भी आया था, ठीक है, very, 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 very good, sir, यहाँ पर हमें ये देखता है, sir, उनकी क्या है, उनके vision क्या है, sir, Microsoft vision statement shows that the company's target market and product value, इनकी product की value बहुती जब 500 company के list में, fortune 500 के company के list में, यहाँ पर देखना, ये देखो one not, one not, one not, one not, one not, आपको सबसे top पर दिखेगा, मैं जिस पर लिख रहा हूँ ना भी one not, in the classroom, Microsoft in the education, तो ये one not हम लोग इस्तमाल कर रहे हैं, right, one not हम लोग इस्तमाल कर रहे हैं, जिस पर हम लोग लिख रहे हैं, Nokia को इसी company ने acquire किया था, Skype को भी इसी company ने acquire किया था, Nokia को किया था, Skype को किया था, LinkedIn को भी किया था, ठीक है, जो इन सारी companies को किस ने acquire किया था, Microsoft ने, right, yes, I guess that's it, sir, इतना ही चयाद रखने का, yes, world's best employers list में, world's best employers list 2019 में, इनका rank second है, second, ठीक है, and worst largest public organization में भी याद रखना, 13th rank इनका वो largest public corporation के list में, इनका 13th rank है, 13th rank, ठीक है, so याद रहेगा, sir, इतना बिल्कुल याद रहेगा, भाई, इसमें क्या problem क्या है, इसमें, क्या, क्या, basically याद रखना है, sir, इसमें से इनका, guys, ये याद रखना बहुत जरूरी है, 1975 को याद रखना, बहुत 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 जरूर बहुत जरूरी है, और यहाँ पर इंडिया की स्टोरी कब शुरूरी थी, 1990 में शुरूरी थी, इसको भी याद रखना, बाकी जो भी मैंने अंडर्राइंग किया, वो भी important है, लेकिन उसमें से बहुत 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 ज़्यादा important क्या है, जो मैंने specifically MC की लिका है, वहाँ प आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, दूसरी company, एक और company देखेगे, सर इसको भी बाजो में लिखो ना, लिखेंगे, थोड़े समय बाद, एक और company करते हैं, फिर साथ में लिखेगे, ठीक है, येस, आगे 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 बढ़ते हैं, हमारी एक बहुत जवरदस्त company, जि company को देखकर सारे लोगों को लगता है कि हाँ भाई ये बहुत अमीर है, हाँ भाई ये बहुत अमीर है, ऐसी कौन सी company करने वाले है, बच्चा पार्टी हम लोग, ऐसी company करने वाले है, जिसको देखकर ऐसे लगता है कि ये बंदा बहुत ज़्यादा हमीरे सर, उस company का नाम क् उस company का नाम है Apple बिल्कुल सही कहा है बचा पार्टी उस company का नाम है Apple Apple को देखकर हम लोग कहते हैं हाँ mobile हाथ में Apple है ना मतलब यह बहुत रही से चलिए शुरुवात करते हैं सबसे पहले highlighter change highlighter change यह लो फिर से एन एपल अडे किपस दॉक्टर अवे एन एपल अडे किपस दॉक्टर अवे अब देखते हैं यह अपल यह अलग अपल है लेकिंडिक है तिंग डिफरेंट वाला अपल है यह तिंग डिफरेंट वाला 1977 में company शुरू हुई थी incorporation year है California में इनके headquarters है California US इनके जो CEO का नाम है वो है Tim Cook इनके जो CFO का नाम है वो है Luka Mystery ठीक है यहाँ पर यह देखिएगा एपल इस दो वर्ल्ड लार्जेस्ट information technology by company by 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 revenue largest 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 information technology company by revenue याद रखना है exam में आ सकता है largest information company by revenue and it is the world's largest technology company by assets ठीक है largest technology company by assets और रुको अभी तक बाकी है ठीक है world's second largest mobile phone company mobile phone manufacturer after Samsung क्या क्या याद रखोगे देखना है आपर world's largest company by technology ठीक है world's largest information technology company by revenue रेवेन्यो largest technology company by assets and world's second largest mobile phone manufacturer second largest mobile phone manufacturer ठीक है world's largest music retailer world's largest music retailer इनके founder members का नाम क्या है SSR SSR क्या है SSR Steve Jobs Steve Woznik Ronald Wain SSR Steve Jobs Steve Woznik Ronald Wain Steve Jobs Steve Woznik Ronald Wain यहाँ पर SSR है इनके founder member का नाम क्या है SSR याद रहेगा बिल्कुल याद रहेगा बिल्कुल आपने पढ़ाया है कैसे बूले गया 1976 में company found हुई थी और 1977 में incorporate हुए थे यहाँ पर maximum बच्चा गलती करता है लेकिन हम लोग गलती नहीं करने वाले है क्या हम लोग डागा सर की student है राइड एवरीवन राइड एवरीवन और वेरी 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 गुड यहाँ पर हम और आपको बताना चाहते है हम इस यहाँ पर सिर्फ एक मजाक लिका है हाँपर एक मजाक किया है क्या मजाक किया है सर यह देखिए मजाक है High quality यह बराबर लो कॉस्ट लो कॉस्ट कहां से लो कॉस्ट ली लो कॉस्ट तो भी ना है सबसे high cost के mobile हार इनके ठीक है यह बिलकुल भी low cost नहीं है यह high cost mobile यार मज़ा कर दिया है यह यह इन्होंने vision में high quality agreed low cost not agreed बट कोई बात नहीं कोई बात नहीं है बचा पारटी मज़ा कभी कभी कुछ कुछ लोग कर देते हैं इन्होंने यहां पर मजा किया है हमारे साथ यह से लिखकर फिर एपल का टीवी भी है एपल का म्यूजिक है आई टून से यह सारी चीज़े है किसकी एपल की इन में थोड़े बहुत नाम याद रखना बाकी ज्यादा कोई टेंशन और लखाम नहीं है एपल का रैंकिंग बहुत जबरदस्त है ठीक है एपल रैंक्ट फॉर ऑन वर्स बेस्ट एंप्लॉयर्स के लिष्ट में फॉर पर है वर्स लार्चेस्ट पब्लिक और्गनाज़ेशन में नाइंथ रैंक पर है कितने नाइंथ रैंक्पर ठीक है यहाँ पर और और एक है जो बहुत अच्छे से याद रखना है इन्होंने एक अप्लिकेशन को इन एक वाइड धाट सेट इतना ही याद रखने का है ठीक है यस getting everyone यस अभी अब यह इस में क्या क्या याद रखने का is एक बर रिवाइस कर लेते देखो 1977 क्या नाव फाउंड हुआ था के लिफोर्दिया में इनके हेड्कॉर्टर से तीम कुक इनके CEO है इनके फाउंडर मेंबर का नाम है SSR इनके जो CEO का नाम है इनके CEO को नाम है then it is the world's largest information technology by revenue and the world's largest technology company by assets and world's second largest mobile manufacturer company after Samsung it is the world's largest music retailer okay, then directly आने का है हम लोग को शाजाम आपको इन्होंने अक्वायर किया था रांक फोरे पॉरजुन फाइवंडेट पे राइंग फोरे वर्ल्स के बेस्ट एंप्लॉयइज की लिस्ट में यहां पर वर्ल्स लार्ज़ेश्ट पबिक और संसे आएंग यहां पर रिंकर रांक नाइन है यहां पर आट एट यह सब क्या भूल रहा है आचल को स्वामी कोई बात नहीं है सब कुछ याद रखेंगे don't worry at all मैं हूना यहाँ पर ठीक है yes tension नहीं लेने का ठीक है tension बिल्कुल नहीं लेने का मैं priority भी आपको बता दूगा ठीक है don't worry at all अभी apple हो गया sir हाँ हो गया apple अभी क्या करने का अभी रुको ना मैं बताता हो क्या करने का अभी दूसरी company करेगे ठीक है amazon amazon यह देखिए बच्चा पार्टी amazon guys कौन से साल में incorporate हुआ था amazon 1994 में incorporate हुआ था जी हाँ amazon के headquarters काँ पर amazon के headquarters Seattle Washington में है जी हाँ amazon के founder and CEO jeff bezos amazon की founder amazon की CEO और richest person in the world is also jeff bezos jeff bezos राइट who is the cfo mr brain mr brain is the cfo of the company यहाँ पर बच्चा पार्टी हमें यह बताना है कि one of the most influential economic and cultural forces in the world amazon का नाम आता है और यहाँ पर क्या याद रखना है यह इंडिया में कब आयता है 2012-2013 में इंडिया में आयता है हाईदरबाद में इनके headquarters है हाईदरबाद इंडिया में अमित अगरवाल is the CEO of the India Raghav Raghav is the CFO of India क्या India Amazon याद रहेगा बिलकोल याद रहेगा we aim to be the earth's most customer centric company guys यह definitely they believed in providing the services to customers and it was always about the customers customers को better experience रहेगा customers कुछ रहेंगे customers अगर कुछ रहेंगे तो हमारी company ग्रू होगी तो यहाँ पर इन्हों ने एक better work place बनाया एक better ecosystem बनाया जहाँ पर sellers को और buyers को एक अच्छा experience मिल सके with the click return policies then I would say that अच्छे payments हो रहे थे refunds बराबर से आ रहे थे services इनके अच्छी थी short term में delivery था prime members की इन्होंने यहाँ पर facilities निकाली कि जो prime membership करी देगा तो उनको हम लोग one day delivery देगे two day delivery देगे तो guys यहाँ पर हम कहना चाहते हैं कि इन्होंने जो भी यहाँ से तरक करी है वो बहुत ही बहुत ही amazing तरीके से करी है guys और उन्होंने हमेशा को customer को सोच कर ऐसी चीज़े लेकर आए जिससे customer long term सक उनसे जुड़ा रहा अब prime ले लिया तो वो एक साल तक जुड़ा रहेगा एक मेने तक जुड़ा रहेगा एक छे मेने तक जुड़ा रहेगा so that is absolutely a great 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 thing right so guys amazon के जो प्रोडक्ट से देखना हर एक चीज़ सिप और सिप इसने book selling से शुरू किया था book rent पर देना शुरू किया था और देखो यहां पर यह सारी services यहां पर provide कर रहा है it ranked second बहुत बड़ी बात है on the fortune 500 companies list in 2020 बहुत बड़ी बात है बहुत बड़ी बात है customer satisfaction index में यह rank one है अमेरिका में अमेरिका में rank one on the customer satisfaction index internet retail category में brands most valuable global brand है brand Z most valuable global brand world's most admired companies in 2017 से लेकर 2020 तक so guys and richest person कौन है richest person is Jeff Bezos Jeff Bezos is the richest person of India sorry India नहीं world sorry world तीक है slip of the tongue slip of the tongue right so समझ में आवी क्यों बच्चा पाड़ी समझ में आवी सर इसमें ज्यादा नहीं है ज्यादा MCQ नहीं है लेकिन हाँ जो भी है वह याद रखने का एकदम एकदम ज्यादा MCQs नहीं है इसमें बहुत कम MCQs है क्या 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 याद रखो के देखना ना 1994 याद रखना है 1994 में एक याद नाइटिन के पावाई थी 2012-2013 में थी इनके पाउंडर के CEO कर नाम है Jeff Bezos Seattle Washington में हिंका headquarters है India में हैदरबाद में हिंका headquarters है इंडिया में को है Amit Agarwal is the head then India में यहां पर Raghav Rao is a CFO that's it फिर इनके rankings याद रखने है ranked second on the fortune 500 company is this and the most admired company most admired company है यह world's fortune world's most admired company के second rank पर आता है brand Z most valuable global band में first number और पर आता है so Jeff Bezos is the richest person richest person ठीक है yes okays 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 so चलिए यहां पर बच्चा फाड़ी आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं with the next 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 company sir अभी कोई इंडिया की कमपनी लोना sir इंडिया की कमपनी लोना sir ऐसे क्या कर रहे हो आप multinational company multinational company मतलब भार की company क्यों ले रहे हो इतना ठीक है इंडिया के लिए दे don't worry guys don't worry यार विप्रो ले दे चलो विप्रो ठीक है CA foundation on academy pro विप्रो ओके ब्रो ओके ब्रो ओके ब्रो लेट get started bro okay so चलिया आगे बढ़ते हैं विप्रो गाइस 1945 में ये company शुरू हुई थी इनके headquarters कहां पर है इनके headquarters are in Bengaluru राइट रिशाथ प्रेम जी is the रिशाथ प्रेम जी is the chairperson of this company ठीक है chairperson of this company who is the CEO of the company he is the CEO of the company is theory Dalpot who is the CEO of the company theory Dalpot who is the CFO sir CFO is Jatin Dalal guys company बहुत ही जबरदर्स company है क्योंकि ये company किसने found की ते आपको पता है do you have any idea ये company किसने found की थे yes बोलिए ना गाइस अजीम प्रेम जी गाइस अजीम प्रेम जी मतलब बहुत ही बहुत ही बहुत ही माने जाते हैं उनके charity के लिए ठीक है इन्हों ने मतलब बीच में pandemic में एक article आया था जब मैंने देखा कि इन्हों ने जितनी charity उन दिनों में करी थी ना तो मतलब वो दिन का कुछ 22 क्रोड रुपया वो charity में दे रहे थे ठीक है है अच्छे से यहां पर यह सुसाइटी को भी ध्यान में रखकर अपनी काम काच करते थे हैं ठीक हैं? यहां देखिये यहां पर देखिये देखिये कहां पर यहां इनके clients देखना ना यहां outsourcing companies with a client in 175 cities across 6 continents राइट यहां पर हम लोग देखेंगे कि और क्या याद रखना है हां जो company देखिये founder इनके कौन है? मोहमत प्रेमजी is the founder of the company और इस company का फुल पर्म क्या है? यह याद रखना है MCQ के लिए आ सकता है Western India Palm Refined Oil Limited Western India Palm Refined Oil Limited Western India Palm Refined Oil Limited ठीक है? और यह company एक छोटे से गाव में अमलनेर में जलगाव डिस्ट्रिक में यह company शुरू करी थी गाईस और पहले यह सिर्फ vegetable oil refined oil इन सब चीजों में थी लेकिन उन्होंने सोचा कि आगे जाकर IT का बहुत बोल बाला होने वाला है तो इन्होंने IT में कदम उठाया 1980 में यह company IT में आ गई थी गाईस और देखिए आज यह बहुत बड़ी IT company में भी बहुत अच्छा नाम है इस company का विप्रो का विप्रो और क्या क्या बेचता है विप्रो बहुत कुछ है गाईस यह लोग है Western India Products Limited यह Lighting Care and Lighting में भी है यह विप्रो Infrastructure Engineering में भी है ठीक है यह GE Medical में है बहुत सारी चीज़ों में है ठीक है डाइवर्सिफाइड है रैंक याद नहीं रखने का है इस इस इतना ही चयाद रखने का है इतना ही याद रखने का है सर फिर से एक बार हो जाए ठीक है एक बार फिर से हो जाए ठीक है अब देखना है यहाँ पर लिख दो एक बार गाईस शाड़ाई राइट लिखने के बाद लिखना इटी में इन्होंने कदम उठा ए ठीक है यह कंपनी को फाउन किस ने किया था मुहमत प्रेम जी ने कि मौहमत प्रेम जी ठीक है नोस है यहाँ पर देखिए इनके वह अनका नाम क्या है एनके chairperson का नाम क्या है बचापार्टी रिशाद प्रेम जी रिशाद प्रेम जी Who is the CEO of the company Theri Delporte ठीक है Theri Delporte ठीक है Then sir who is the Jatin Dalal जतिन दलाल is the CFO ठीक है ये भी आद रखना है Yes ये भी आद रखना है Jatin Dalal Sir इस company के full form क्या है sir Western India Palm Refined Oil Limited ठीक है क्या है Western India Palm Refined Oil Limited Yes Yes बस इतना भी याद रखोगे तो बहुत है Sir इनके headquarters का पर इनके headquarters Bangalore That's it That's it इतना ही याद रखने का है और बाकी कुछ याद रखा नहीं तो भी चलेगा यह 1945 में यह found हुआ था 1980 में यह IT में गया यह कौन है? यह founder है इनके founder यह कोन है? यह chair है Chair के बाद यह कौन है? CEO है और यह कौन है? CEO है ठीक है, getting everyone एकदम जबर्दस्त सर, मज़ा आभी ग्यों सर, मज़ा आभी ग्यों आनन्द आगया सर, आनन्द applying thoughts इनके slogan है, applying thoughts जबर्दस्त मज़ानू लाइफ सर, एकदम एकदम मज़ानू लाइफ सर अभी सर आपके favorite वाले सर कौन है, टाटा ग्रूप करी टाटा नहीं आया, तो क्या ही तो फाइदा है 1968 में ये टाटा कंपनी शुरुए थी, oh my god 1960, sorry, 1868 1868 are you getting it guys 1868 throughout the years and years and years, decades century ठीक है, बहुत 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 पहले से टाटा ग्रूप, guys इनका headquarter Bombay House Mumbai Mumbai, right na, Mumbai Maharashtra who is the present head Natarajan Chandrasekharan is the present head Natarajan Chandrasekharan Natarajan Chandrasekharan Natarajan Chandrasekharan, right, okay ये एक largest conglomerate company है, largest conglomerate company, India's largest conglomerate इनके करीबन पता है कितनी companies होगी, 100 companies से ज्यादा होगी इनके companies 100, more than 100 companies ठीक है, 100 independent operating companies इनकी listed companies देखोगे, तो कम से कम 28 से 29 listed companies है 28 से 29 listed companies really, ठीक है, Tata has always been value driven, absolutely, man of ethics, man of ethics, ठीक है, यहाँ पर रतन जी टाता, ठीक है, इनकी क्या है, इनकी core values क्या है, core values of Tata, pioneering, सबसे पहले, कुछ ना कुछ नहीं चीज़ लेकर आना, integrity, excellence, unity, and responsibility, ठीक है, मैंने Tata जी के बारे में बहुत कुछ बोला है, रतन टाता जी के बारे में special classes में, यह revision चल रहा है, ठीक है, यहाँ पर मैं उनके companies के बारे में detailed में नहीं बता रहा हूँ, आपको detailed साथे videos देखने हैं, तो आप special class पर जरूर देख सकते हो, next level हम लोगों ने कहानी discuss की है, हम लोगों ने बहुत सारी companies के कहानी discuss की थी, guys, रतन जी टाता के बारे में मैं ने बहुत कुछ बताया था, ठीक है, उनके बारे में जितना बुलू उतना कम है, ठीक है, ठीक है, जितना बुलू उतना कम है, वहाँ पर जाकर जरूर देख सकते हो, जिसने भी देखा नहीं होगा, तो special classes में बहुत अच्छे से हम लोग ने सारी companies को किया है, right, guys, यहाँ पर इनके कुछ brands देखेंगे, popular brands, तो यार, इतने सारे brands है, ठीक है, देखो यहाँ पर, Nelco, then we have, we have, देखो, TCS, Tata Consultancy Services, right, मतलब थोड़े बहुत देखते हैं, हम लोग से, यह देखना, guys, विस्तारा Airlines, आपको पता ही होगा, विस्तारा Airlines, Tata Life Insurance, Tata AIA Life Insurance, Tata AIA Life Insurance, यह AIA भा टा, Tata Global Beverage, Tata Coffee, Tata Sky, ठीक है, इसको लगा डाला, तो लाइफ, जिंगा लाला, डागा 10, इसको लगा डाला, तो लाइफ, जिंगा लाला, राइट ना, बस, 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 वही से आया हैंगे, ठीक है, अब देखना यहाँ पर, guys, यह company बहुत सारे, यार, मतलब Tata Ceramics भी ह लिस्टेड भी है यह, stock exchange में, Tata Metallics, Tata Motors, Tata Steel, कितना है वाई, कितना, इतनी सारी company है, ठीक है, yes, Voltas, Voltas किसका है, Tata का है, Voltas किसका है, Tata का है, और जिसको कुछ नहीं पता है, उसको Tata Salt तो पता होगा, जिसको जिंदगी में कुछ भी नहीं पता है, लेकिन at least उसको Tata Salt तो राइट, yes, sir, इसमें, इसमें guys, इसमें थोरे से कम MCQs है, लेकिन हा, इस company के बारे में पढ़ना मतलब बहुत interesting है, बहुत जादा interesting है, इस company की जबर्दस, जबर्दस कहानी आए, ठीक है, 28 listed companies on the Tata Group, Tata Group की 28 companies are listed on the stock exchange, 28, 28, किसको बलते हैं, राइट न, जबर्दस, जबर्द okay, so guys, that's it, इसमें ज़्यादा याद रखने लाए, कुछ नहीं है, there are 29, 29, there are 29 publicly listed Tata Enterprises, amazing, 1868 याद रखी हो, Bombay याद रखी हो, Natarajan, Chandrasekhar को याद रखना, largest conglomerate को याद रखना, ठीक है, that's it, that's it, और इनकी values को याद रखीगा, values को, Red Heart, OP in the chat box, Red Heart, okay, that's great, that's, that's, that's great, guys, अभी Tata की बात हो गई है, तो guys, थोड़ी सी SBI के भी बात करते हैं न, मेरी favorite bank, my favorite bank, SBI, revision किया, और SBI का revision नहीं किया, तो क्या ही तो फाइदा सर, आप, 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 कुछ ना कुछ तो सर, क्या कर दोगे, आप कुछ ना कुछ मिसाउड कर दोगे, सर, सब कुछ किया, लेकिन SBI नहीं किया, मतलब कितनी गलत बात है, सर, कितनी, कितनी, कितनी गलत बात है, 1806 में ये company incorporate हुई थी जी हाँ Mumbai में इनके headquarters है जी हाँ Rajneesh Kumar इसके present head है जी हाँ चरंजित सुरिंदर सिंग आतरा चरंजित सुरिंदर सिंग आतरा CFO याद नहीं भी रखोगे तो भी चलेगा याद नहीं भी रखोगे तो भी बिल्कुल बिल्कुल चलेगा इसमें याद रखोगे नहीं भी बहुत कुछ है ये largest largest banking and financial services company in India by assets largest bank in India by assets सबसे बड़ी बैंक ही है सबसे बड़ी बैंक ठीक है अब देखना यहाँ पर sir sbi 1 अपना app ला रहा है जिससे सिफ पांच मिनिट में bank account open हो जाएगा अनुराक सेंग जिस दिन ही होगा उस दिन मुझे सबसे पहले message करना भाई I would be the most happiest person in this world राइट जिस दिन ही होगा प्लीज inform me याद प्लीज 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 I would be really happy to hear this ठीक है अब देखना यहाँ पर हसो मत याद तुम लोग याद तुम लोग SBI का नाम रहते तो तुम लोग हसते क्यों हो ठीक है एक्टम सांत हो जाओ एक्टम सांत हो ठीक है इनका पहले नाम क्याता है Imperial Bank of India फिर दो Banks, तीन Banks merged होई थी कौन सी Bank of Calcutta ठीक है Making its oldest commercial bank ठीक है Bank of Madras Bank of Madras Merge with the two presidency bank कौन सी कौन सी In British India That is Bank of Calcutta And Bank of Bombay To form the Bank of To form the Imperial Bank of India और Imperial Bank of India को 1955 में नाम दिया गाय था State Bank of India ठीक है State Bank of India So यहाँ पर यह बहुत important है इसको याद रखीगा कौन सी दो Banks के साथ यह मर जोई थी कौन सी Bank of Madras दो Banks के साथ मर जोई थी That is Bank of Calcutta And Bank of Bombay To form the Imperial Bank of India और Imperial Bank of India का बाद में नाम जाज़ें जोकर हो गया था SBI ठीक है Yes SBI के Bodyguard खड़ा था जब सर गए थे हाँ बिलकुल थे हैं ठीक हैं एकदम खतरनाक थे बहुत ठीक हैं अमेजिंग यार अमेजिंग ठीक है SBI का Vision है क्या Vision इनका First in Customer Satisfaction Amazing Thing Amazing Thing ठीक है इनके Mission Guys I Really Like The Mission Of The SBI क्या-क्या दिया है यहां पर देखिए आरे यार तुम लोग हसो मत कहें We Will Be Prompt We Will Be Polite We Will Be Proactive With Our Customers ठीक है जबर्दस्त क्या बात है We Speak The Language Of Young India Zabardas्त ठीक है We Speak The Language Of Young India We Will Create The Products And Services That Will Help To Achieve Their Goals We Will We Will Go Beyond The Call Of Duty To Make Customers Feel Valued To Make Customers Feel Valued Right We Will Be The Service We Will Give The Service In The Remotest Part Of The World This Is Absolutely Truth Guys जहां पर कोई Bank नहीं वहां पर SBI होगा क्योंकि SBI हर एक Rural से Rural Area में SBI की Branch आपको दिखेगी ठीक है Yes देखना आगे है आगे देखना We Will Offer The Excellence In Services To Those Apparat मुझे तो नहीं पता है ठीक है We Will Invite The State Art Of Technology Technology To Drive The Excellence बहुत ही बढ़िया है बहुत ही उच्च विचार है बच्चा पार्टी जबर्दस्त एकदम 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 जबर्दस्त मज़ा आगया पड़कर ठीक है That's it तुम लोग क्या करोगे याद इसमें ज़ादा कुछ याद रखने का नहीं है मैं आपको बोलता हो क्या क्या ज़ाद रखने खाए क्या क्या ज़ाद रखोंगे फर्स्ट इन कस्टमर सर्विस येस माई कस्टमर फर्स्ट येस इंपेरियल बैंक आप इंडिया येस 1806 येस मुंबई मेड कोट अजे येस रजडिश कुमार येस देन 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 लाजजेश्ट बैंकिंग फिनांशल सर्विस कंपनी इंडिया भाई असेट येस बाट सिट बाट सिट समझ में आवी क्यों कितनी अमेजिंग बैंक है यारी है मैं पेवरेट बैंक बहुत इंपोर्टन से इस बैंक का जिस दिन SBI डूबेगी उस दिन पूरा इंडिया डूबेगा ठीक है सर वाई SBI is your फेवरेट नेहाजी उसके लिए तुम मेरा स्पेशल क्लास का सेशन देखना ठीक है मेरा स्पेशल क्लास का सेशन देखना आपको समझ में आ जाएगा ठीक है यस सर SBI का तो ऐसे याद हो गया है आपके बारे में याद आता है जब भी SBI पढ़ते है ओकी अबीजिंग ठीक है अब किस गाईस सीरियस्लिए जितनी तारिफ कर उतनी कम है SBI के बादे में लेकिन यस this is really really very important कि जिश दिन SBI हुपेगा उच धिन पूरा इंड्याद हुपेगा right na कितना बड़ा बैंक हे कितना बड़ा बैंक है right seriously okay सलिए सलिए आगे बरते है बचा पाडी let's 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 go forward I guess we should do Reliance Industries yes we should do Reliance Industries even I wanted to do Reliance सर इतना सब कुछ कर लिया और अगर Reliance नहीं किया तो भाई मोटा भाई बुरा मान जाएगे ठीक है Reliance Industries करेंगे अभी Reliance Getting everyone हम सब के favorites मेरे favorite, तुमारे favorite कौन है मोटा भाई देखो मोटा भाई की company Reliance Industries कब incorporate हुई थी 1966 में Reliance Industries incorporate हुई थी Mumbai Bank के headquarters है Mukesh Ambani is the CEO and CMD of the company Okay sir Reliance Industries का जो slogan है Growth is life वो क्या है देखना यहाँ पर Growth is life is the slogan of the company हमारे मोटा भाई की company है Sir इनके founder member कौन थे sir इनके founder member हम बताते हैं आपको धीरु भाई हिराचन Ambani and उनके भाई चंपकलाल दमानी कैसे याद रखोगे धीरु भाई अंबानी and चंपकलाल दमानी बोलो धीरु भाई अंबानी and चंपकलाल दमानी ठीक है कौन थे इनके founder member धीरु भाई अंबानी अंचंपकलाल दमानी इनने 1960 में इस company को फॉर्म किया था गाई इनकी भी story बहुत ही amazing थी धीरु भाई अंबानी की मैंने आपको special class में बताया है आपको अगर देखना होगा तो special class में देख सकते हो ठीक है बचा पार्टी यहाँ पर company found 1960 में हुई थी incorporate 1966 में हुई है ठीक है 1966 में गाईस इनकी जो textile का brand है वो कौन से साल में आया था 1975 में उसका नाम क्या था बचा पार्टी विमल गाइस यह वह वाला विमल बिलकुल नहीं जो तुम सोच रहे हो यह वह वहाँ पर शारुक खान भी आ चुके है और दोनों वहाँ पर enjoy करते हैं मैं वो उसकी बिल्कुल भी बात नहीं कर रहा हूँ मैं textile वाले विमल की बात कर रहा हूँ टेक्स्टाइल वाले विमल की राइट येस आखे हैं चलिए चलिए special class किदर पूछ रही है स्मुरूती I guess you're new I guess you're new आपको पता हूँ अजी special class पतलब on academy के applications पर absolutely free of cost use the code daga 10 और मेरी class में जाकर वहाँ पर देखिए धून्डिये reliance industries को आप लोग को मिल जाएगा राइट ओके येस सर हमने नहीं भी सोचते हैं तो आपके कहने पर याद आ जाता है एई प्रसांद मैं याद में दिलाता हूँ ठीके तुम सोचते हो मुझे पता है हैं मुझे बिल्कुल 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 पता है ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते देखना बचा पार्टी यहां पर हम कहना चाहते हैं इनका ये mission याद रखीगा growth is life तो पक्का याद रखना है growth is happiness growth is life growth is value growth is energy growth is growth growth के बारे में ये बात कर रहे हैं actually मुकेश भाई actually do that ये company को कहां से कहां तक पहुचा देते गाईस देखिए जीयो कब आया था और जीयो ने क्या कर दिया है राइट ता फिला दिया पूरे टेलिकॉम सेक्टर में राइट ना इतना जबर्दस तरीके से इन्होंने market को capture किया है Reliance जहां पर देखो वहां पर हैं हर एक जगा पर है Reliance का चक्रव्यू मैंने आपको बताया था Reliance चक्रव्यू इंदर special class अगर किसी ने नहीं देखा है तो special class में जरूर देखिएगा Reliance हर जगा पर Reliance से और यहां पर हर जगा पर competitors है उन competitors को अगर जाना है तो Reliance के चक्रव्यू को तोड़ कर उनको compete करना पड़ेगा मतलब Reliance हर एक सेक्टर में है यह कहना चाहते है ठीक है हर एक सेक्टर में ठीक है अब देखिए यहां पर guys Reliance fresh है Reliance footprint है Reliance timeout है Reliance digital है Reliance smart है Reliance jewels से Reliance trends है Reliance wellness है क्या क्या नहीं है या सहर जगा पर Reliance है Reliance life sciences में भी है Reliance exploration है production में Reliance petroleum and marketing में Reliance petrochemicals में Reliance geom ठीक है Reliance geom तो यह बहुत सारे sectors में है ठीक है यहां पर देखना यहां पर देखिए गहां Network 18 और Reliance textiles Network 18 में देखना guys Reliance के क्यों से कौन से mass media की companies है यहां पर brand वायो कॉम जब तुम मूवी देखने जाते हो तो वहां पर होता है ना मूवी देखने जाते हैं तो वायो कॉम ठीक है वायो कॉम 18 फिर आप देखते हो टीवी हिस्ट्री टीवी 18 बैन आप देखते हो EDV Networks Colors TV CNN IBM IBM लोकमत IBM 7 तो यह किसके हैं यह है किसके बचापार्टी रिलाइंस के हैं इनका विमल जो ब्रैंड है वो टेक्स्टाइल का ब्रैंड है यह भी याद रखता है MCQ में आ सकता है बचापार्टी कंजू से बिल्कुल नहीं करते हैं लाइक करने का इतना मज़ा आ रहा है आपको इतना सब्सक्राइब करने को बेटने नहीं होता है तो आप लोगों को मोबाइल चालू करके रखने का मैं मेरी पढ़ाई करो तुम तुम्हारी पढ़ाई करना सब्सक्राइब करकर रखना ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं और भी इन्होंने बहुत बड़े-बड़े कंपनी के साथ साथ क्या किया था इन्होंने स्ट्राटेजिक अलाइंसेस किये देखो साओधी एरेम को इनको यह 20 परसन अपना स्टेक O2C बिजनेस पर बेचने वाले है O2C मतलब oil to chemical इन्होंने Microsoft के साथ भी क्या किया है पार्टनर्शिप अनौंस किये गाई इस पार्टनर्शिप Microsoft के साथ मजा गे है UK BP एक कंपनी है ठीक है वहां कि UK की BP PLC उनके साथ भी इनका जॉइंट वेंचर है जॉइंट वेंचर है जॉइंट वेंचर तु सेट अप दप 5500 पेट्रोल पंप्स अमेजिंग ठीक है यहां पर स्टेनिक इन्वेंसिंट इनिविट्विट्विटे गेपल को जा सब्सक्राइब मैं VOC return then networks याद रखना है MCQ के लिए आ सकता है हाथवे cables MCQ के लिए आ सकता है साओधी RM को MCQ के लिए आ सकता है ठीक है then data com भी आ सकता है यहाँ पर color TV वगर याद रखिएगा ठीक है ठीक है और कि रिलाइंस ने Silver Lake investment ने यहाँ पर इन्वेस्ट किया है रिलाइंस रिटेल में रिलाइंस रिटेल में क्योंकि वह सोचते कि इंडिया का रिटेल सेक्टर रिलाइंस बहुत आगे ले कर जाएगा रिलाइंस बहुत आगे जाएगा बड़ी बड़ी company ने reliance में invest किया है बहुत बड़ी बड़ी Facebook ने किया है Google ने किया है ये पिछले साल 2020 में जब इंडिया में Corona आया था जब सारे businesses बनते तो तब कौन चालो था हमारे Reliance जी मुकेज भाई ने बहुत बड़ी बड़ी company के साथ strategic alliances किया है दुनिया के सबसे बड़ी company Facebook, Microsoft, then Google इनके साथ उन्होंने types किया है so बहुत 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 आगे जाएगे company ऐसे हम उमीद रखते हैं ठीक है okay so guys बचापार्टी we have also done with the what we have done with this remotea भाई की company Reliance as well कितनी सारी companies आज हम उनको ने revise कर लिये amazing amazing oh my god time खतम हो रहा है हमारा एक छोटू सी company करें क्या एकदम छोटू सी company एक सेकंड मैं देखता हूँ आदानी कर लेते एकदम आदानी एकदम छोटी company ठीक है अदानी मतलब यहाँ पर MCQ जादा नहीं उसमें ऐसा खोलना है company बहुत बढ़ी है MCQ बहुत कम है ठीक है company बहुत बढ़ी है MCQ बहुत कम है और कि एशियन पेंस यह रहा अदानी कि एवरीवन एवरीवन यहां पर देखिए एक तम अच्छे से द्यान देना एक ही मिनिट के अंदर हम लोग खतम करेंगे एक ही मिनिट के अंदर हम लोग इसको company को खतम करेंगे 1998 में company शुरू हुई थी एमदाबाद में इनके headquarters है गौतम भाई शांतिलाल अदानी इनके प्रेजेटर है इनके CEO है करन गौतम अदानी ठीक है अगें ध्यान देना 1998 में company शुरू हुई थी एमदाबाद में इनके headquarters है गौतम शांतिलाल अदानी करन गौतम भाई अदानी और यहां पर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं इनका सबसे largest port कहां पर है मुंद्रा में है स्पेशल एकनॉमिक जोन यह भी आप लोग को एक्जाम में आ सकते हैं स्पेशल एकनॉमिक जोन राइट इतना ही याद रखना है स्पेशल यह बाकी ports and terminals को याद रखने का है क्या देखो एक बार कर देते क्या क्या है मुंद्रा दहेज हजीरा धामरा कट्टुपुली मार्मगोवा विशाक का पटनम टुना टेकरा इन और विजिन जम ठीक है फिर से एक बार क्या मुंद्रा दहेज हजीरा धामरा कट्टुपुली मार्मगोवा विशाक का पटनम टुना टेकरा इन और कंटिनर टर्मिनल एड विजिन जम लेकिन मुंद्रा है ठीक है डिट एक का विछ एक फुल फॉर्म याद रखना है डोमेस्टिक टारिफ एरिया डोमेस्टिक टारिफ एरिया सपेचल एक भुनेस्टोन इंड एफ ड्लिज एड़ एफ द दब्लिज depress मेड़़ नें हो zone free trade and verousing zone free trade and verousing zone okay guys done done not done we are done with the Adani as well we are done with the Adani as well हम लोगोंने बहुत सारी companies को आज revise किया है ऐसे हम लोग बीच बीच में छोटे मोटे revisions लेकर आते रहेंगे और जाने से पहले हम आप से कहना चाते हम आप से मिल रहें सैल inadequate study video study with meifice आप लोग यहां पर मेरे साथ पढ़ाई करोगे मैं मेरी पढ़ाई करूगा आपकी पढ़ाई करोगे वो कहते है FILMAHON नहीं बलता है पढ़ाई करने का कोई नहीं कोई पढ़ाई करने यह साथ में चाहिए करोना वाइरस में हम लोग लाइबरी नहीं जा सकते तो क्या हुआ लेकिन हम लोग नए नए तरीके निकालते रहेंगे आपके लिए गाईज और आप मेरे साथ पढ़ाई करोगे मैं भी उस टाइम पर पढ़ाई करूगा तुम लोग भी मेरे साथ वाँ पर पढ़ाई करना चैटिंग कोई नहीं करेगा चुप चाप से पढ़ाई करेगा ठीक है मेरे मुझे टार्गेट बता देना फिर से बाद में खतम होने के बाद बता देना कि हाँ सर मेने गो और ग्राफ देना करेगा पर अपर आपको इकोनिक सिस्क्रिप्शन में करेगा पर स्टल कोच यूड़ीट बूक्स यूड़ीट प्रिंटेट बूक्स यूड़ीट अवलीट इस्क्रिशन चैनल आज वेल राइट यहां पर देखना 31,500 12-month subscription 22,500 6-month subscription combo and iconic की link आपको यहां पर description में मिल जाएगी combo subscription is one that I would definitely recommend you guys because यहां पर 12 subjects foundation के चार और intermediate के 8 subject only and only at 28,800 only you can go and grab this opportunity and guys get started with your plus classes you can watch the live classes you can watch the recorded classes you can watch the classes any number of time you can watch any of the batches that you want right combo iconic BA 59,400 and 44,550 right so thank you so much बचापाटी और अभी तक जाने से बिल एक चिस केना चाओगा जिसने भी finance buddies को subscribe नहीं किया है जाइएगा और थोड़ा सा प्यार दीजीगा finance buddies को और subscribe कीजीगा आपको यहां पर थोड़ा सा extra knowledge पिलेगा regarding to the finance, regarding to stock market, regarding to mutual funds right so thank you so much guys, tada bye bye take care, मिलते हैं फिर से आज रात सवा 9 बजे, धन्या